पूर्णिंग फ्रेंट्स मैं अधर में आप देख रहे हैं ओनलाइन ट्रेश्टर डिर्ट चैनल अब फ्रेंट्स देखें सभी को बताए जैसे कि हमारी वीडियो आती है सुबह सुबह जो है आती है दस वजे ठीक है तो फ्रेंट्स जो वीडियो है स्टार्ट हो चुकी और सभी से रिक्वेस्ट रहेगी जितने भी स्ट्वेंट है आज़ेगा और फ्रेंट्स सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो पूरी देखेगा ठीक है अंतर देखेगा जिसे जितने भी student है जितने student आ चुके हैं उन सभी से request लगी कि आपको थोड़ा सा wait करना होगा 10 बजे तक कोई कि अभी जो हमारी वीडियो स्टार्ट होती है 10 बजे 10 बजे और आपको वीडियो का सीड्यो का live वीडियो का schedule दिखाई दी रहा है और जिसमें आपको सारी वीडियो दिखाई देरें रीजिनिंग मैट और जिके जीएस जीके जीएस की क्लास दो होती है एक सुबह होती है मौरिंग में एक रात को होती है आपको दस बज़ेगा है तो फ्रेंड सभी से रिक्वेस्ट रिकिति में इस्टुएट आ चुके है भी लाइप तो फ्रे सब्सक्राइब पर चुके इसलिए वह इसी होजाते हैं और कि ऐसा नहीं है कि वह कोशन मैक्जियूम इसी है तो दिखे फ्रेंड पहला कोशन स्क्रीन पर है आपकी फॉर्स कोशन ऑन यह स्क्रीन पहला को अब क्या रहेगा ओके फॉर्स कोशन है 13 सितंबर 2018 को रास्ट चात पॉर्टल मोबाइल एप किस ने लॉंच किया तो आपको बतानी किस मिनिस्ट्री ने जो है वो लॉंच किया आप कौन से बताना है और फ्रेंड दिखे आच्वल में क्या है देखे यह आप सूच तो करेंट अफर कोशन है फ्रेंड लेकिन यहीं जर्नल अवैनिस कोशन भी पाईनिस मेंट सी निश्टी है स्टी अरुंद ही प्राइंण बी जो है सिर्स्री नीली मिनिस्टर के द्वारा यह ऑनुटार मुकम्मट के सब्सक्वां सकते हैं पर hesitation आता है यहां पर एक यह option आया है तो friend थोड़ा सा slow चलेंगे अभी क्यों को कि दिखेंगे अभी 10 नहीं बज़े हैं और अमने एक question करा भी दिया है तो सभी से question कि तो student आ रहा है जली लिस आज़ेगा जली लिस आज़ेगे friend और comment box में अपना comment लिख कर विज़े आप लोग आ चुके मुझे पता चलने चाहिए कि आप लोग आ चुके हैं आप comment करेंगे तो मुझे पता चलेगा कि हाँ भाई आप आ चुके हैं ठीक है गुड मॉर्निंग सभी के लिए औल आफ यू गुड मॉर्निंग इसका answer जो रहेगा वो फोर्ड रहेगा welfare minister मुक्तार अबास नकवी ने जो है क्या नाम है इसका राष्टे शात्री पोटल एप नाम की जो मुबाइल एप है वो लॉंच की है पहले का पहला नहीं है पहले का चौता answer है अगला question प्रेंड इसक्रीन पर जो है आपके अगला question है बते ही कह रहेगा जल मैं आसानी से घुलनसील है जल मैं कौन सी चील गुड मॉर्निंग ओके गुड मॉर्निंग अनीशी बोल रहे हिंदी मैं answer हिंदी मैं लिखेंगे अंदर हिंदी मैं लिखेंगे कोई बात नहीं है आप किसी भी language में लिखेंगे अप्शन अगर आएगा तो मैं समझ जाँगा लेकिन बस हिंदी इंगलिश होना चाहिए इसके हलावा अगर आप लिखेंगे तो मैं समझ भी पाऊँगा ओके आंसर कमेंट कीजे कह रहेगा अब यहां बताना है आपको ऐसा इसा चीज बताने जो पानी में घुलंट से लिए आपके ऑप्शन दिया है फोर्थ कावन नाइटूजिन आमोनियम आमोनिया या आयोडिन आंसर कमेंट कीजेगा क्या रहेगा क्या रहेगा अर्विंद कुमार जी कोई बात नहीं है आप आंसर दीजिए सबी लोगों से रिक्वेस्ट रहेगी के जितना भी हो से अतना वीडियो कॉटेंट कीजे ओके इन दी एंड आपको जो है अच्छी कुशिन नहीं मिलने वाले हैं तो फ्रेंट बतेगे क्या रहे परवाणू है जिनके तो बताने आई सब्सक्राइब के निशी ऑक्षिन ची आ रहा था बिल्कुर सही है और यहां पर अगला कोशन है स्क्रीन पर आंसर बताएगा क्या रहेगा ओके आई सो टॉप बताने आपको ठीक है द्रबमान समान है किंतु संक्या भिन्न होती है भि और दिर्बमान समने होगे विहां यांसर क्मेंट किजिए ठर्ड का वरन कोई थ्या रहेगा परमानू संक्या श एक रैखाउय है उस प्रेंसर बताएगा दौनल समान फैसे में लहां ऐल्सक्रीं देज्वरमानJackson मारिया का लोग पर ये नरत है वो है कहां का है तोतान है जो गौर मारिया जो है मारिया जो है लोग पर ये लोग नरत है वो कहां का है मद्द प्रदेश का है तृप्रा का है जारकंड का है या उत्राखंड का आंसर कमेंड कीजिएगा देखते किस किस का आंसर आता है कमेंड म कर रहे हैं बहुत बढ़ी है क्या रहेगा कमेंड की जए देखते हैं किस का आंसर आता है कि आंसर रहेगा option one मद्द प्रदेश बहुत बढ़ी है अर्विन जी बहुत बढ़ी है मद्द प्रदेश रहेगा question number fourth answer option a रहेगा अगला question screen पे जे रहा निम लेकित में से क्या available this Wam आavors दढ़ते हैं जो हमारी हड्डियों में बीमारी होती है उसका कारण है यह ठीक है तो हो कुमार जी online free study में स्वागत option 2 आ रहा है बहुत बढ़िया अन्जी जी option B अतुल जी गुड मॉर्णिंग ओके सभी के लिए गुड मॉर्णिंग यहां पर प्रदीप जी option B बिल्कुल अर्विन जी option B ओके यहां पर रहे और से में कोरा किस प्रकार कीन ग्राइडल क्या कोलाइडल इन प्रणालिकित करता है ठीक है कोडल प्रणाली करता है क्देड करता आइगा क्या रहाएगा आंसर कमेंट कीजेगा आप फॉर्म नहीं बोलते हैं ओके आप्शन आगिया तो जी का बहुत बढ़ी है अर्बिन जी ऑप्शन टू कोई एनिवन आंसर कमेंट करेगा प्रदीप जी ऑफिन फोर बहुत बढ़ी है आप्शन ही रहेगा बिलकुल ऑनलाइन फ्रीश्टी में स्वागत दीपुजी बिलकुल अगला कोशिन पढ़िये क्या रहेगा अगला कोशिन का अंसर दीजेगा अनिजी 7 भी आ गया है मावली पुरम के समारकों का समूग किस ने बनाया तो अप्शन आ गया है दीपुजी अप्शन भी अनिजी अप्शन भी आनिकी सभी का बोलना है पल्लब बंस तौरा बहुत बढ़िया कोई या निवन आंसर कमेंट करेगा दीपुजी अप्शन के बारे में क्या है बैग्ग्यानिक नाम के बारे में निमलेकित में से कौन सा सही है मतलब एक साइट दी है बैग एक साइट दी है मतलब आपको कोई चीजे से बबूल दिया है बबूल के सामने उसका बैग्ग्यानिक नाम दिया है तो इसमें से सही नहीं है मतलब तीन सही है एक गलत है तो बताना है बबूल आकेसिया अरेवी का ऑप्शन टू तुलसी तुलसी को क्या कहते है उसी मस्ट टेन्यू फ्लोरम या हम कहेंगे ऑप्शन थर्ड है लोंबडी या फिर लोंबडी को कहेंगे कैलनिस विलपस या ऑप्शन डी हमारे पास मक्षर मुस्का डु क्या इक और लोंब्री जोगी केरिंगर केनेगे मुल्स नहीं होगी ऑक्योंधी में बोल दिया है एक कोई और और सथा क्मैंस क्या रहे गांसर क्या रहे गांसर करें क्या रहे गांसर कोई करो dalla by केСंब्स में क्या बोल रहे है LOCочки के नि खिया कर रаты Ô u आपके यहां पर आ रहा है आंसर देखिए बता दू मैं आपको आप्शन फूर रहेगा फूर्थ आप्शन सही है देखिए आप्शन सी बिलकुश सही था उसको लॉम्डी भोलेंगे क्या बोलेंगे कैने इस बुल पस जो है उसके बोलेंगे मस्का मक्खी मस्का मक्खी आ गया है यहां पर अलग अलग कोशन सारा है देखिए मैं आपको बता देता हूँ यहां पर जो है जो मुस्का है वो क्या है मुस्का जो है क्या है मुस्का जो है मुस्का जो है क्या है एक मुस्का डॉमेस्टिक क्या है एक मक्खी है क्या है मक्खी है मक्खर नहीं है क्या है मक्खी है मक्खर नहीं है ठीक है ओके बिल्कुल D होगा बिल्कुल बिल्कुल सही है मतलब D answer है ठीक है D answer अगला कोशिन पढ़ेंगे D answer अगला कोशिन स्कीन पर ठीक है यह रहा हईपर टेक्स्ट है क्या कोई बताएगा मुझे एच टीटीप मतलब हईपर टेक्स्ट किसके दोरा अभिशकार किया गया बताए न आपको option है जोसिफिन कोशरन के दोरा अल्फेड नोबल के दारा अल्फेड नोबल उकी बहुत बढ़िया option है आप ठीक है टेड नेलन्स द्वारा या उप्रोप में से सभी सभी कर सकते हैं क्या प्रतीश रजक बिलकुल प्रतीश जी ऑनलाइट विश्ट्री में स्वागत है जलील से question complete करेंगे और answer बताएगे हाइपर टेक्स्ट का अविश्कार किस नहीं किया फू इंबेंटेड हाइपर टेक्स्ट इंपॉर्टन कोश्चन इसलिए मैं थोड़ा वेट कर रहा हूं कि आंसर है बहुत बढ़िया हाइपर टेक्स्ट मार्कप लैंग बेज होती है इसकी फुल फॉर्म है अर्बिन जी एक जो है अपने साथ में जो शेर किया ये चीज है वह इसको देख लीजिए गा यह बिल्कुर सही है ओके कोशेर रन ठीक है यहाँ पर एक ऑफ्शन नमबर थर्ड रहेगा टैन टैडड लैंसन क्या रहेगा टैड लैंसन रहेगा आप्शन यहापर रहेगा यहापर कि एक मर्ट रुगी क्या नाम है ठीक है बिल्कुस सही है अगला कोश्यर स्क्रीन पर आपके सामने यह रहा ठीक है बते थोड़ता हम सिलू चले को भी मैं वेरिफाय कर रहा था कोशिन को कोई बात नहीं है सही है ऑप्षिन नमबर वही है जो आपको बताया था मैंने यह है कोशिन है अफ्सरा यूग क्या है अफ्सरा यूग क्या है जो दस सितंबर, divatta को सुरू हुआ था बताना है अफ्सरा यूग क्या है यह है नि संदान सयंत्र है यानि कि नुक्लियर रिसर्च प्लांट है ठीक है ओके भारत के घहरे समुदर मिशन पूथ है या फिर इस में इस रोप के नए उप्ग्राइब रिक्षिपर स्टीट है या डिया डियो दौरा विक्सित नई अगला कोशन पढ़ेंगे अच्छे सासन पर दो दिवशी है चेत्री संविलन क्या है 10 और 11 सिदंबर 18 को कहां आज़त किया गया था अब लोग सुच रहे हो कि 18 करेंटर बेर पढ़ा रहा हूं बिलकुल जी हाँ फ्रेंड लेकिन उसका कारण है आपको यह इंपॉर्टन है हमारे लिए ठीक है अगर आप सूचे कि भई इसका बढ़ाईए 22 का तो फ्रेंड 22 का भी आएगा मैं कहिए वार आपको 22 का भी जो अच्छा होता है बोई पढ़ाता हूं ठीक है आंसर बताएगा ऑप्शन आगा भी भाई या सबसे जल्ली आया है भी अतुल जी कोई वार इन्वे ने आंसर कमेंट करेंगा कह रहेगा ऑप्शन पढ़ दे घाव के भरने में सायता करता है अब ध्यान दीजिगा बिटामिन की नहीं है ठीक है बिटामिन दिया है कौन सा बिटामिन घाव के भरने में सायता करता है या सायता होता है पताएगा क्या है अप्शन आ रहे है हमारे पास 12 क्या आप्शन करिएगा क्या रहेगा देखते है किसका answer आता है और friends देखे क्या होता है मैं इसलिए नहीं पढ़ाता हूँ क्योंकि क्या होते करी लोग जो है उते हैं उनका answer चूट जाता है इसलिए थोड़ से speed कम रखते हैं और ऐसा नहीं है कि speed हम अच्छे नहीं करते हैं बहुत बड़ा देता हूँ ऐसा नहीं है अध्यक्ष के बारे में सही है मतलब एक side दिया है आपको जो आयोग है आयोग दिया हुआ एक side उसके आयोग का दिया हुआ है तो कमेंट कीजे कौन सा सही नहीं है अगला दिया है फिर उसके बाद राज्टिय मानावधिकार H L दत्तु या फिर ऑप्षिन फोर्थ है या भारती है प्रतिस्वर्दा आयोग देविंद कुमार सिक्री तो देगा क्या answer option अगर 13 का भी आगया दीपूजी का कोई और answer कमेंट करेगा फ्रेंट कह रहेगा तो answer अप्षिन नवर टू बुलको सही नहीं है देखे रास्ट ये महिला आयोग ममता सर्मा रेखा हुआ है ठीक है अगला कोशन स्कीन पर यह रहा भी विलको सही भी कुल कितने पदक जीतका देश्याई पैरा खेलो में अपना सर्वशेष जो है पदक दर्श किया है ठीक है सर्वशेष कितने पदक लिए हैं किसमें लिए हैं पैरा खेलो में ठीक है ओके बताएगा क्या आइस जली से कमेंट कीजेगा देखते किसका answer आता है option आ गया एक को सरी वेबसाइट पर गलत बताया गया है मैं पहले ही बोल दूँ ठीक है ओके तो आराम से कमेंट कीजेगा क्या रहेगा ओके option भी आ रहा है प्रतीशी option भी जहाँ पर बिल्कुस सही है option भी रहेगा 72 मैं वैसा कि पहले ही बोल लाता कि बहुत सारी जगा पर इसको गलत बता रहा गया है तो फैंस इसको लिख लीजेगा verify करने के लिए verify कर सकते कोई भी दिकत नहीं मैं verify ही किया है ओके रंचन जी option भी रहे गया आपर अगला कोशन स्कीन पर आपके सामने इस तनपाई द्वारा श्राब लेते हैं इस तनपाई जो थे किस चीज़ से सांस लेते हैं option अगल फणों के दोराए तो के स्वास प्रणाली या स्वास नली के दोरा तुचा के दोरा या फैंपडों के दोरा आन्ससर तेगा फेंड्स क्या रहाँगा बिल्कुल दिपू जी बिल्कुल सही है ठीक है देखिए दिपू जी ने इनफर्मेशन शेयर कर धी है ठीक है इंदेख्या जिस एक बार देख लिए जगा जिसके बिदे इफिर कंपारिछन के बारे होगा जिगानीजी आप्शन एर्विन जी आप्शन फिप्टीन का मुझ रहे लाँ न दी कोई और बताएगा फ्रेंट के रहेंगा और अंसर कमेंट की जगा देखते हैं किसका अंसर आता है है यहाँ पर रहेगगा फोर फैंफडे लंक्स रहे कि अस्तन पाई है वह ठीक है अगला कुशन स्कीन पे यह आपके सामने पर्यवरन मंतरा लेन हाली मैं हरित दिवाली कह है हरित दिवाली स्वाइन सुझार्ज मनत्री कौनहवर्तमान में पर्यवरन मंत्री कौन स्वन नेया 능ां दो यह देगा क्या है आंश्र आप अप्षन ये आगे दीपी जी बहुत बढ़िया को यह अब रताइगा फैंस क्या रहे गांसर कमेंट की जिएगा देखते है रंजन जी आप्षन ए बहुत बढ़िया और फैंस सुभए सुभए हमारी दस्वे क्लास होती है ऑकेडी प्रकाश हर्षवर्दन बिल्कुस है यह हर्षवर्दन है ठीक है हर्षवर्दन वह यह प्रकास जावड़ी कर जी नहीं है ठीक है बहुत सरे लोग जो है प्रकास जावड़ी कर कर रहा है इसलिए मुज़े ँच करना पड़ रहा है कशन बैरिफाइब है हर्षवर्दन रहेंगे सबी लोग ऑप्शन ए कर रहे हैं भाई देखे सारे कशन बैरिफाइब है ऐसा नहीं है लेकिन आपकी चू होते हैं। आप यह बता जेता हूं थोड़ी सी मिनिस्टरी जो है उसको बता जेता हूं पहले तो इसका असर से पहली बाद human resource development किसके पास है प्रकास जावडेवर के वास ठीक है ठीक है और यह कहां के कहां से हैं चांदी चौक दिल्ली से जो है निर्वाचन चितन्त की कॉंस्टेंश यह ठीक है अग्याइग कोई और बताएगा फ्रेंड इसके को आपने आई इसका ले लिया हुआ स्क्रीन शॉट ठीक है ओके यह दू है या एक तो अलग अलग है यह अलग अलग है ले लिया होगा आपने अगला कोईशन पढ़ेंगे अगला कोईशन बताएगा अगला कोईशन स्क्रीन पर है बताएगा आँसर जली से बताएगा क्या रहे आँसर कमेंट कीजिएगा जली कमेंट कीजिएगा देखते किसके साथ सब्सक्राइब पहले आता है तो कि इसका आंसर जो रहेगा बुरह का बुवान यानि की प्रकास संसेशन सभी का आइटिंग सही है सभी का सही है बिल्कुछ सही अगला कुश्य है निसकी पेरा ओके चौते अंतराष्टी योग दिवस दियरठारा का थीम क्या था यो योग दिवस था दियरठारा का थीम बताईगा स्वास्त के लिए योग सद्वावना के लिए योग सांती के लिए या स्वास्ति सद्वावना और सांती के लिए योग आंसर कमेंट कीजेगा 17 का है सभी का सही ता अगला कोशिन पता ही 18 का 18 का आंसर पता है क्या रहेगा 18 का आंसर क्या रहेगा दली से कमेंट कीजेगा ओके देखे अभी किसी ने पूछा था मुझसे कि जो है आपका प्रेवरन जो है मंत्राले जो है मताले इंवार्मेंट मंत्राले नहीं हरे दिवाली स्वास दिवाली का एक अवियान चलाया था वह एक्षल में कब चलाया था उसकी डेट नहीं है हमारे पास लेकिन बतादू अब क्या है कि 2017 हम 17, 18, 19, पढ़ेंगे ठीक है तो फ्रेंट अगला कोशन देखेंगे यह आपए सम्ने लिक्त में से क्या जड़ का नहीं है जड़ का कारे क्याने रूट का बर्क क्याने रूट जो होती है जड़ जो होती है उनका कारे कौन साने प्रकास संसेशन का जल अफ्शूशन का अगला कोश्शन यहां पर एक रहेगा भई है प्रगास करता है पत्तियां करती है लीफ्स करती है ठीक है जुह जड़ नहीं करती है अतुल जी बहुत बढ़िया रजक जी बडिकूल बड़िया अगला कोश्शन यहां पर चौते अंतराष्टी योग दिवस 18 का थीम क्या था इसका बताना है देखें चौते अंतरास्ती योग दिवस है उसका ठीम बताना है क्या था अभी पढ़ा था हमने देख क्या रहेगा क्या है थर्ड था सांती के लिए योग ठीक है द्वारा रिपीट क्यों कर रहा है आरन है इसका important है ये एक बार आ चुका है exam में आया था ठीक है इसलिए अगला question भात के बित्ते मंत्री का कारेकाल कितना होता है भात के बित्ते मंत्री का कारेकाल अच्छे से बताएगा तुला सोच के बताएगा friend क्या रहेगा answer अगला question है इसका 5 words प्रदान मंत्री पर निर्वर करता है वो या राष्टपती पर निर्वर करेगा या इसमें से कोई नहीं होगा answer comment में कीजिएगा option आगा 2 बहुत बढ़ी हमिज जी बहुत बढ़ी है कोई और answer करेगा रजदी ए option बिलकोल कोई और anyone answer comment करेगा यहाँ पर option 2 भी आ रहा है प्रदीप जी यहाँ पर आएगा option 2 वह है जो है प्रदान मंत्री पर निर्वर करेगा बित्ते मंत्री जो होते हैं वो किस पर बित्त मंत्री जो उसका कारेकाल किसमें निर्वार करेगा प्रधान मंत्री पर निर्वार करेगा अर्बिंज जी बहुत बढ़ी है यहाँ पर प्रदीव जी बिलकुस सही है और अमिज्जी सबसे पहले answer आ से अगला question निम्लेकित में दूध का अगरणी उतपादक है, क्या है या नहीं है, आपको बताना है, सुछ्वेट क्रांप्टी के लिए जनक वर्गस कुरियन है, है या नहीं है या आपको बताना है, कमन्ड कीजिएगा, देखे किसका अंसरत अप्शेन, जी जी उताद विखिगा, सही इसी अतुल जी बिलकुत सही दीवजी न से से पहले आन्सक राव करा है बहुत वड़ीया ऑर्विंजी ऑक्शेंट सी बिलकुत सहीय है राजट जी आपड़ कुछ पार है राष्ट दि दिवस दोता है दिखिए स्वेट क्रांथी से कहते हैं ठीक है और इसको क्या कहेंगे राष्ट विधी दीवस इस दिन मनाते हैं इसको स्वेट क्रांथी है दुद्ध उत्पादन का जो है जनवी का जो जन बताता कौन है बर्गेस कूरियन है सभी को पता है ओके बुंबई मैं हुए तैंकर स्वेट कर दिवस कहा हो ता मुंबई हुआ था आतंगी हमले मैं इसमरती दिवस इसको के आतंगी हमले जुआ तो उसके रूप में इसको इसमरती दिवस बनाते हैं 26 गयारत 28 को ठीक है राश्टे बिदी दिवस और जी सारी इंपॉमेशन लिखी हुए तो फ्रेंड आइध सबसे बड़ा लेकित सम्धिदान भारत का सभी को बता है सम्धिदान जब लागू गवा था उसमें 300 पिंचन आर्ट अनुशियत आट अनुशियत आट अनुशियत आपको इसको कहे तकते हैं ठीक है लेकि जो है यूपी हो है सबसे ज़्यादा उत्पादन करता है राज में अलगा भारत के देखा जाए सबसे ज़्यादा जो कौन सा राज दूद उत्पादन करता है तो यूपी करता है गुजरात का आनंद जिला भारत के दूद उत्पादन के लिए अरगनी है लेकिन गुजरात क जो आनन्जिला करेंगे तो वो अग्रणी है सबस्यदा किसी जिले के नाम आया है तो कहां का आएगा आनन्जिला और आनन्जिला कहा है कहा है गुजरात में ठीक है प्रशित कंपनी अमूल जो कार खाना है वो आनन्जिले में आनन्जिला कहा है गुजरात में याद करिएगा 26-11 के बारे में यहां पर बताया हुआ है अब देखे कुछ आपको Acid, Base and Salt इनके बारे में information है और इनके बारे में portion कराने वाला थोड़ा सा पढ़ लिजिगा बिल्कुल थोड़ा इसके बारे में पढ़ लिजिए अम ले खट्टा स्वाद होता है और गुलंसील होता है ठीक है लेटमस पिपर का लाल रंग बदलने मैं सक्षम और लवर निमलिक इस और इन्रमाण में हित्व के चारे के साथ अभी क्रिया करता है Base के बारे में लिखा है सारी चाहिए आपर लिखी है तो screenshot लिजिए जैसे ही मैं आपको बोलूँ कोई भी question आता है तो आप screenshot देखी और बताएगा ऐसा नहीं है के friends क्या आपको एकदम से question याद हो जाएंगे ठीक है आपको थोड़ा सा try करना पड़ेगा ठीक है अब अगला question है अगला question है Base, Salt और Acid ते आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करेगा और सभी से request रहेगी कि आपको वीडियो शेयर करनी है ओके रादिकर जी ओके online free stream में स्वागत है आपका option भी आ रहा है दीपुजी कावनिक बोल रहा है बहुत बड़े सभी लोग अगला option भी बोल रहा है क्या रहेगा एक्स कॉर्बिक असिड जो है विटामिन सी इसमें आता है अगला question पढ़ेंगे यहाँ पर यह आपके सामने है निमलिकत में से कौन सा milk of manganesia है अगला question पढ़ेंगे यहाँ पर बताना है आपको जो milk of manganesia क्या है आपके पर सब्सक्राइब आगया है आज मैं आपको option करा रहा हूँ ठीक है option के अगोड़ी करा रहा हूँ क्यों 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 कि इसका कारण है actual मैं क्या है देखी student बहुत सारे चले आते हैं मैं detail में पढ़ाता हूँ ऐसा नहीं detail में नहीं पढ़ाता option 2 दीपुजी योगेजी गुर्मानी योगेजी अगला इसका answer रहेगा वो third रहेगा यह third जो रहेगा सभी का सी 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 बिल्कु सही है आपर magnesium hydroxide बिल्कु सही अगला को शिर पढ़ेंगे इस screen पर यह आपके सामने है जब जल जब अमल जल में घुल जाता है तो वे आयन पैदा करते है ठीक है ओके जो विद्दुत के संचाल में मदद करते है मतलब जो electricity conduction में साहता करते है इस प्रिकरिया को रूप में किस रूप में जाना आता है इस प्रिकरिया को हम किस रूप में जानते है option है गलेवनाईजेशन वलकराईशन या प्रतर करन हिंदी में काएंगे या सबसे कोई भी नहीं answer comment करिये किस का answer रहता है प्रदीब जी option third c c dpgc okay anyone question answer करेगा option a b c d में से option c फिर से आगया अतुल जी option b योगे जी option d बोल रहा है okay रजक जी option b okay प्रतिश रजक जी ओके यहाँ पर अधिकाजी option c okay दीपूजी option c तो भी यहाँ रहेगा option 2 वलकनाईशन option b रहेगा तुल जी और प्रजक प्रतिश जी बिलकुछ सही है आप दोनर का ही सही है अगला तुझे देखे यहाँ पर थोड़ा सा मैं आपको समझा दू sun 18 1849 में जिसके बाद ताप और दाप का इस्तमाल करके रवड के साथ गंदक को मिलाया था ठीक है ओके वलकरणी करन एक रसाइनिक प्रिक्रिया सभी को था जिसमें गंदक या इसी प्रिकारी कोई दूसरी जो प्रदार्ते मिलाते हैं और रवड या सम्मंदित बहुलक कि अप जो है इसमें चीजें मिलती है आपको ठीक है अलग अगला कोईशन पढ़ेंगे यह आपके सामने देखे मदुमक्खी के डंक में कौन सा अमलम मौदूद होता है मदुमक्खी के डंक में अगर आपको मदुमक्खी काट ले तो उसमें कौन सा डंक होता है जिससे आपको इतना ज़्यदा जो है पेइन होता है ठीक है आंसर कमेंट करिए चीटी में सभी को बताओगा लेकिन यहाँ पर बताने है अपको मदुमक्खी में ओके ओके आप्शन आ गया है और ओके ऑक्षिन आ रहा है बी दी Okay यहाँ पर अप्षिन डी दीपुजर आफशन बी अमैंजि अप्षिन डी ओके रादिका जी फी ॉके ऑफ्षिन भुला है तुमक्खी लेकिन मैं चाहता हूँ अगर आप लिखकर बेश सकते तो लिखकर बेशी है क्या होता देखिए पहली वक्त जितना हम लिखकर कोई आप लिखकर करते हैं उतना हम पढ़कर चीज़ आद नहीं कर सकते हैं इसका जलन होती है अगला को श्राइब निम्लिकित में चाहिए तेल नहीं होता है अगला वीडियो को शेर कीज़ेगा आपकी पर डिपेंड करेगा अगर वीडियो शेर करेंगे तो आर भी स्ट्वेंट आएंगे और और वीच्छी से वीडियो में बनाऊंगा तो देखते हैं किसका आंसर आता है यहां पर आंसर आ रहे हैं यह जी अतुल जी ओके सबी लोग आंसर कर रहे हैं लगवख लगवख ओके बताइए क्या रहेगा और फैंट जैसे ही आप अगर आपको तोड़ा से समय मिले तो समय निकाल कर फैंट वीडियो को शेयर करेंगा ऑप्शन सी आगया दीपक जी ओके प्रदीप जी ओके ग्राउंड नट आ गया है तो भाईया क सूरच मुखी रहेगा सूरच मुखी रहेगा औप्शुन ए रहीगा और बहुत स्हीं प्रजर की पिलकूट ऑन साधर है कह रहा एगा ड्राउंड नेइखा सूरच मुखी अगला शेयर स्षार affecting गोशन का सिक्स का डी आगे योगी वहली अंसर कर रही है अपने और अंसर कमेंट करेंगा फैंस क्या रहाएंगा सिल्फर आ गया है राधिका जी ओके दीपु जी आपका सभी है बिलकुत सही है और योगे जी सबसे पहले आपने कोशिन का आज से दिया था बहुत से दिया था अगला कोशिन पढ़ेंगे यह आप निम्ले कि इतम से कौन सी अक्रिय धातु एकवा रेजिया अमल में गुल सकती है ठीक है कौन सी धातु है पताएगा सोना प्लेटीनियम प्लेडियम या ओल अव एवव गोल्ड इवरात वा के यह समझ ओकर ही कोई गोल आगया 7 कई आ गया सोना गया वह यह सोना तो किसी भी एसेड में गुल सकता है यह ठीक है बहुत ही जो बुलेंगे इसको मुलायम बुलेंगे लेकिन आपको यह चीह बतानी है जिए क्या इस अमलमे कि सारी चीजना घुल सकती है क्या ऐसा वी तो सकता है कि可以 क्तृर्ट्य गुल जाए और पाल्डीएम भी घुल जाए ऊसिवल है ऊई हुग तो भाई इन सभी में जो आपको मैं आपको तृत बतारो अक्रिय धातु बतारो एक्वा रीजिय जो अमल है इसमें प्लेटिनियम सोना प्लेडियम सारी चीए क्या होती है घुल जाती है बहुत खतरनाग ऐसे होता है ठीक है अगला कोशन स्कीम पर आपके सामने निमलेकित में से कौन सा ऐसिद कारों की मरंबत के लिए जंग ह एक्डूम长 गाने च्से euros कीजिएगा देखिते किसकाई आंसर आता है फ्रेंड थोड़े कमेंट जो है और मैं चाहता हूंगा में योगे जी जी अप्शिन थर्ड अक्टे छिए और आंसो देखते किस का answer आता है option या कर आ बहुत सबुद त yeah होता है जब एक ते यहां पर रहेगा option two ठीक मिच्छी option 2 रहेगा अगला कोशिन पढ़ेंगे याप पर यह आपके में क्या होता है जब एक acid धातू oxide के साथ अभी क्रिया करता है देखिए आपको ताना actual में होता है क्या जब क्या होगा जब acid धातू जोगी oxide के साथ अभी क्रिया करेगी लवर और जल का निर्मान करेगी धातू hydro hydride का निर्मान करेगी धातू और जल का करेगी या सबसे कोई भी किसी भी चीज़ का निर्मान नहीं करेगी आंस कमेंट के जगा देखते हैं किसका आंसर आता हूं फैंट्स वीडियो को शेर के जगा अपने दोस्तों में ठीक है क्योंकि देखे काफी टाइम हो गया लग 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 दो महीने सूपर हो गये हैं मैं य यहां पर आएगा ऑप्षिन बन आएगा क्या रहाएगा बुदेगा सॉल्ट और वॉटर का फॉर्म्ड करेगा ऑप्षिन भी बिल्कुल मॉर्ण जी ऑप्षिन सभी का सही रादिकार अर्बिंजी रजक जी आतुल जी बिल्कुल सही अगला कोशिन पढ़ेंगे आप जीए न से कमेंड के जेगा देखते हैं कि और केली वारा एकिकाल असर पाया जाता है अउप कियों कीजेगा ओर देखेंगे और लुकुल के रूप मैं किसको हम बोलते हैं क्या इसका नाम बोल सकते हैं दिपूजी बिल्कु सही था, पिछले का भी अप्षिन था, क्या रूप नहीं? कहा रहेगा यहोगी जी बिल्कुल सही ता इस कोशिन का अंस्वादी 11 नंबर कोशिन आपके स्क्रीन पर है देखते हैं किस का अंसर आता है आपशिन है फिनोल एंतनल जे तो आप कहा रहा है अंसर आप बता ही यहां पर वन रहेगा अमिज जी बिलकुछ सही है मौन जी बिलकुछ सही तो के लिगे बखाशी यहांपर रहे है option one phenol ठीक है अगला कोशन इस पर यह रहती है किस अमलका प्रियोग करते हैं यह मैंने अच्छे इसको जानता हूं इस बैटरी को को कुए थे हांसी बैट्य बनाई है तो देए क्या रहाएं प्रॉस्फरिक असे या सफिरिक अगे आगे है अमारे पास सभी का ड्यारा है दीपूजी अमिजी डी जी ऑके अगला फॉस्फिर्च अगला कोश्चन अगला कोशन अगला कोश्चन जिफ्सम्कार सायनिक सूत्र बताईएगा डी बिल्कु सहीर रजग जी देख लिए मैंने जिफ्सम्कार सायनिक सूत्र बताईएगा क्या रहेगा अच्छी से बताईएगा देख लिजे इसको मैं आप्शन नहीं बोल रहा हूँ आराम से देखकर होता है कहा रहा है आप्षिन या दीपु जी आपने अज पहली वार विज़े इसा लगाए कि आपने आज जो है वीडियो छोड़ दी है कोई बात नहीं उनको साइद दुसरे कोई काम है वह रेगुलर रहेंगे सीमा जी ओके कोई बात नहीं है अगला आप्षिन रहेगा वन दीपु जी बहुत बढ़िया अर्विंची बहुत बढ़िया और आपने से पहले किसमें किया था यहां पर अगला कोईशन पढ़ेंगे यह आपके सामने प्लास्टर और पैरिस का सूत्र बताना है थोड़ा मैंने आपको मॉडिफाय किया है ओके को त्होड़ा मॉडिफाय है ध्यान दीजी का ऑप शेंट थोड़ा सा मॉडिफाय है और आप से ध्यान देकर आंसर करिए गा लास्ट परिस का सूत्र बताना है जो की मॉड़ीफाय जी है पहले सी सब्सक्राइब तो यहां से उठकर वन वाइट में यहां आ जाएगा तो वो सेम बात हो जाएगी कोई दिक्कत नहीं वोडिफाइड है तीक है इसके बारे में थोड़ा सा मागे पी जो है कोईशन है उसमें आपको समझाओं अरबिन जी ऑप्शन डी ऑप्शन डी नितिन जी ऑनलाइन फीस्ट्री में सवागत है और अप्शन डी बिल्कुल सही रहेगा अगला कोईशन पढ़ेंगे ओके सी ए ओ सी एल टू का रसायनिक नाम क्या है कोई बात नहीं है दीपूजी थ इसका रसायनिक नाम बताना है ठीक है आप्शन आ गया अरबिन जी डी दीपूजी बोले किसी को कोई आज थासर भी चेश्पी है खाहीं फूजी घुस्सा मत हूँ ठीक है आवशन ए विलस्ट आप्शन डी आरा है तो आंसर ऑप्शन निम sciences प्लीचिंग पाउडर बोलेंगे अपर नेकेंगे अरविंन जी औप्शन फुर बिलकुल सही था इसको रहेंगे bleaching powder अगला कुछ है कौन सा सही है कौन सा है बताइगा सही कौन सा है मतलब की तीन गलत है ठीक है ध्यान दीचे-गा तीन गलत है प्छले कोशन यहां पर दिखांगो बतांगो आपको आंसर बताना है पहली बात अतुल जी बिलकुर सही कुशन देख लिजे कुशन 17 आराम से देखेगा मैं आपको क्यों को रोक रहा हूं यह गलती हम एक्जाम में भी करते हैं ठीक है कही हो बार होती है आपको यह दिए एवी सीडी ठीक है आपने क्या एवी सीडी दिया फिर आपको वर्ल टू तु त्री इसमें यह होगा भी सकते हैं, तू अबूस करते हैं, आप क्या करते हो ? बापको ध्यान नहीं देते हो और और अप्शन कुछ और लगा जाती हो बस लेकर आपको आंसर प्ता लेकिर भी आप बिना देखे, मलब पूरा एनेलस से स्काऀर बिना करें, और एुप्षिन 2 ABCD में नहीं होगा पहली बात मैं बोल गया 123 में करिएगा मुझे भी समझ में नहीं आएगा ना ABCD करोगे तो मैं ABCD कहां तक देखूंगा तीन ओप्षिन में ABCD है तो कोई और आंसर करेगा क्या है कोई नहीं कर रहा है इस और से लिए और ले लिजिए इसकी आगे काम में आयगा कभी अगर आपको पड़ना है देखिए जब मैं स्क्रीशॉट लेने की बोलू तो आप एक नोट्बुक बनेइए क्या कर रहिए एक नोट्बुक बनेइए आपको मैं screenshot बोला हूं अगर आपको यह लगता है screenshot में से कोई थीच वह important है उसको लेखिये अलग-अलग पैंसे लेखिये से लाल से लिके नीले से लिकें कारण बताहунगा د QW? वं कब्लाइ यह कोई पॉइंट देखेंगे तो आपके आंकों में रहेगा वहो कि भई है हailing मेरे लिए आप चाहिए तो इसको हाइलाइट कर सकती है किसी बी से मतलब कलर कर दीजे कोई दिक्कत नहीं है कौपी खराब होगी लिकर एक्जाम अच्छा जाएगा ठीक है इसका आंसर सभी को पता है अगला कुशन पढ़ेंगे बेकिंग सोडा का रसानिक नाम क्या है बेकिंग सोडे का रसानिक क्या है कि अप्षिन बी दीपु जी कोई और आंसर करेगा फ्रेंट कमेंट बॉक्स में अमिजी अफ्षिन टू बिलकुल कोई और आंसर कमेंट करेगा अतुल जी भी बी सभी जी भी बोल रहे हैं तो आंसर आगा आप्षिन नवर टू आएगा सोडियम बाइक बेकिंग सोड़ा पड़ाता है उसको क्या बोलते हैं सोडियम बाइक कावनेट ओके लिए इसका फॉर्मुला आपको बताया था मैंने यह फॉर्मुले भी लिखें इसके अलग अलग ठ को देगा टमाटर में कौन सामल होता है सभी को बताऊगा सिंपल कोशन है कि मैलेक एसेट साट्र कैसे यह इसमें से कोई नहीं या फिर दौनों की दौनों आंसर कमेंट कीजिएगा एबी सीडी आप्शिन आ गया भी आ गया बहुत बढ़िया दी भी आ गया है बढ़िया ब है और अब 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 सब्रीजि से बोलूँगा जब आपसे पूछा टमाटर में कौंस असेट होता है तो दौनों पाए जाते हैं ठीक है दौनों पाए जाते है आफ्शन बी जो रहे आखा सेट्क एसट रहता है लेकिन आपको दोनों ऑप्शन जब दे दिये जाए ठीक है पल में रहता है दिपुजी बिल्कुल मैं पता है मुझे आप बोल रहे हैं लेकिन मैं यह बूलना चाहरा हूँ जब हमें दोनों अप्शन दिये हैं तो हम दोनों अप्शन पर आंसर लगाएंगे अगला पोटेशियम नाइट्रेट का उप्योग कीया जाता है किसमें किया जाता है गंपाउडर को बनाने में या गंपाउडर में माचिस की तीली का जो उपर का जह भाग होता है जलता है जो उसमें या उente मतलब की जो फर्टलाइएशन होता है या इस सबी में student देख या तो आंसर रहेगा option number four इन सभीयों में जो किया जाएगा पूर्टिशन नाइटेट का क्योंकि यह सारे के सारे जोलन सील होते हैं फटलाइजर में इसका अलग तरीकी से उप्योग किया था अगला कोशन पहली भारते रंगीन फिल्म कौन सी अब दीखे के कोशन पढ़ेंगे ठीक है देखते कोन answer करेंगे ऑब ही कतम हो गया थोड़े से क्वेशन जो है हमारे साइस कोशन बोल सकते हैं या फिरम पहली रंगीन फिल्म कोई बहुत बढ़ी है अच्छी बात है अर्बिन जी ऑफ्शन 4 अप्शन 4 अध्यपीज ऑफ्शन डी अतुल जी डी बिलकुल यहां पर रहएगा option डियानि की किसान कन्या चो रंगीन फिल्म है वो किसान कन्य लड़िन जी बहुत बढ़ी है ऑप्शन बी या नहीं आया भी बिलकुत सही है option two है मैं बताउंगा सारी चीए बताउगा किसान करना बिलकुत सही है धिपिआज बिलकुत सही है मैं सारे चीए बताऊंगा सारी फिल्म बाइट कौन सीथी ठीक है बिना बोलने वाली कौन सीथी ठीक है अब देखे अब जाइए कर बहुत सरे सोचने आगे डिटेल पढ़ा रहा है ठीक है सही नहीं है सर बिलकुल भी था आपका मुझे पढ़ लिए मैंने भी था लेकिन मैंने आपका पढ़ाना किसान कन्या 1913 में ठीक है फ segregated बोलती हुए फिल्म कौन सीथी कौन सीथी दोले फिल्म कौन सीथी अलम हमारा जो की 1931 में ठीक ऌसरी हमें Nabam backward color aux film रंगीन कौन सीथी किशान कन्या भी पड़ा लोस्त सनस्कित फिल्म कौन सीथी आदी संकरा चार्यों की 1913 Meer फ़र्स भारतिया त्रिडी फिल्म कॉंसी थी अर्बिन जी बिल्कुल ओके अर्बिन जी बॉर्निंग देखिए सभी लोग जो है सभी से रिक्वस्ट है कि के दस वज़ाएगा देखिए अगर नहीं आता है तो कोई दिक्कत नहीं लेकर हमारा टाइम दस वज़े का है तो इससे क्या आपको नो कुटी चरन कुटी चतन ठीक है यह 1984 में आये थी ठीक है जिस फिल्म थी अब इंपॉर्टन डेट्स ठीक है स्कीन शॉट्न लेजे इंपॉर्टन डेट्स भी कभी-कभी मैं बताता हूं जो इंपॉर्टन रहती है ठीक है पांच नमबर वर्ल्ट टूरिजम आवर्नेस डे ह एक फीज़ ठीक है जिसका भी नेट्स लो चले ठीक है जिसका जिसका भी नेट्स लो चले ठीक है जिसका भी net slow चले दो काम किजेगा दो काम करना है पहली बात या तो आपके पास जो इसमें वाइफाई है वाइफाई मत आउन कीजेगा ब्लूथ है या फिर आपको रोबिंग का जो ऑप्शन है था वो ऑप्शन आउन कर लीजेगा तो कि मैं टेक्निकल से हूँ मैं बहुत स कॉपर बायर हूँ तो कॉपर बायर उस पर लपेड़ लीजे कोई एककत नहीं आएगी देखिए यह जो है एक तरीके से दिसी तरीका उतार हो लेकिन बहुत सही है ठीक है एहम के गांदी जी आ गया ऑप्शन बी बी सभी का आ रहा बिया बिल्कु सही है मैं ऑप्शन पर कोईशन पर आये नहीं था ठीक है नेट से लो चला है लेकिन नहीं चले है वो ठीक है एक काम कर ली जो मैंने बता है अगला कोईशन दच्छन अफ्रीका के किस रेलवे स्टेशन पर गांदी जी को ट्रेंग से फैक दिया गया था सभी का भी बिल्कु सही था ओके सर अंसर रुक रुक कर वीडियो चल रहा है भी रुक रुक कर नहीं चलेगा मेरे पास 18-19 MPS की स्पीड है और अप्लोडिंग स्पीड 5-7 MB की है और यह जो है वीडियो बहुत कम में चल जाती है ठीक है क्या रहा है आप्शन आप्शन आरा भी बिल्कु से यह पीटर पीटर म रिस्ट वर्ग ठीक है अगला कोशन सभी का सही अप्शन भी था आनंद मठ के लेखक है बहुत ही सिंपल आनंद मठ के लेखक कौन है अंसर कमेंड कीजिएगा अब तुलब आज चलेंगे ऑप्शन नहीं पढ़ रहा हूं ठीक है सभी स्ट्वेंड ध्यान रखी कोशन इज अगला कोशन बुदान आंदुलन किसने प्राइब किया थोड़े से कमेंड में कम पड़ पाऊँगा क्योंकि स्पीड से हमें कोशन कंप्लीट करने है ध्यान दीजेगा कोशन जो है ज्यादा टफ नहीं है बहुत बार आएं एक्जाम में इसलिए आपके लिए सरल हो गाए अगला कोशन पढ़ेंगे लाइव डिवाइन पुस्तक किस ने लिखी है ओके भीनोववए दीपू जी बिल्कुल सही अगला कोशन पढ़ेंगे ठीक है लाइव डिवाइन बताईए ऑप्शन कोशन इपाइफ 55 प्रतिक जी ओके प्रतिश जी आप्शन सी क्या बात है बही है कोशन इजी देखकर भी जा रहा है स्ट्ट कोई दिक्कत नहीं है अर्विन गोश ठीक है यहां पर आएगा सबा किसके अनुसार गटटे था कि दौरा के दोरा मांट लिटे योजना के दोरा या किस योजना की दोड़ा और अगर 55 का दी बिल्कुर था अगला कुश्य पढ़एगा क्या रहेगा अगला कुशिन आना चाहिए अंसर जलिके भी बिल्कुल कोई और अर्वन जी भी दिपुची भी बिलकुल मैंने दीपीज आपका आंसर जो है पढ़ लिया है ठीके सुना यह पढ़ लिया है ऑकी पानी भी रहा हूं option B आ रहा है सभी का अर्विंजी option B अथो जोप्षिन भी कि भी सही है कमिनेट मिसंद के द्वारा अगला कोशन भी बिल्कुस यह अगला कोशन कि थोड़ा जूम कर देंगे भाई ठीक है परतम भारतिय नोबल प्रुसकार विजयता कौन थे बहुत ही सिंपल कोशन है रजक जी बिल्कुल अर्विंजी भी दीपुजी भी बिल्कुल सभी का भी आ रहा है भी क्या रहेगा option B रविंदाट टेंग और अर्विंजी बिल्कुल भी आगला कोशन सिंपल कोशन चल रहे है देखते कौन को इन सिंपल कोशन को ही अच्छा कर पाएगा हमारा राश्टिय गान वंदे मात्रम कहां से संकृत है कहां से लिया गया है चित्रा से लिया गया गोदान से लिया गया डाग घर से लिया गया है यह आनंदमट से यह बुक है बुक के न question पढ़ेंगे यह आप भाइत का राष्ट ये पंचान कि स्मथ का संबंध संबंध पर आधारित है कि सम्मंद पर आधर भारत का राष्ट ये पंचान आंसर कमेंट कीज़े कहा रहाएगा बिल्कुल पिछले कोशन का डी सही था सभी का दीपुजी सही था इस कोशन का था ये 59 नंबर कोशन और इसी कोशन जो है अभी है अगला कोशन आधर बंगाल की सोसाइटी अच्छा है जो सब्सक्राइब तक कौन थे को रहेगा ऑप्शन नहीं पढ़ोंगा आंसर पताएगा friends कहा रहा है और question अच्छे लगे वीडियो अच्छी लगे तो daily आएगा 10 बजे ठीक है और रात में भी कोश्ट लेगी कि रात में भी 10 बजे वीडियो होगी और फेंट सभी से एक कुश्च रहेगी कि साड़े आट बजे मैथ किलास रहती है तो आप को अच्छा लगएगा मैथ किलास बहुत अच्छे से पढ़ाते हैं इसका आंसर क्या है है ऑप्षिन भी बिलको सही अगला कॉश्य दिली में केंदिय सची वाले के उत्री और दच्छाण्य कंडों का बास तुकार यह निंगे बस्तुकार तो कौन था इसको बनाया कौन था आपके पास बताईगा क्या रहा हेगा बस्तुकार मतलत बनाया है नहीं खंडों का बास्तुकार कौन था जैए को तहीं प्यदिएफ है बिलकुर अरविन जी पीडिएफ है लेकिन बता दूँ मैं आपको इससे पहले आप इनस पीडिएफ को पढ़ें इससे पहले मैं आपको एक पीडिएफ दूँगा 500-700 500 की 700 की 700 की जो तैयार है अभी ठीक है 500 की जो तैयार करने हो थोड़ी दिक्कत होगी वह अभी में को एक्सपूर्ट करनी पड़ेगी 700 कोशन की ले लिजेगा टेलीग्राम ग्रूप है नीचे दिया वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जोइन कर लिजिए ओके आज जो है 11 11 11 नहीं बुलूँगा अभी 11 बज़े तक समतिक वीडियो कंप्री होगी उसको मैं एक वज़े तक आपको प्रोवाइट कर दूँगा ठीक है पीडिये जो है नीचे डिस्क्रिप्शन है आपके बॉक्स में ठीक है वो जहां पर जाकर मिलें सर जी दोनों अर्विन अलग-अ अलग-अलग है अर्विन कुमार है अर्विन चौदरी जी है मैं समझ गया हूं लेकिन क्या होता है कि नाम पूरा लेने में टाइम लगेगा कोई दिखकर नहीं नाम पूरा ले लिए ठीक है आंसर रहेगा एडवर्ड लूटियंस ठीक है अगला कुशिन पढ़ेंगे यहा एक ख़िए बात है आतुल जी और पृतिक जी ठीक है दो लोगों का सभी है बहुत सिंपल कोशन था अगला कोशन अमेरिका में फ्री हिंदुस्तान अगवार जो है किसने सुनु किया क्या कोशन इजी लग रहे हैं जादा तर कि सारे कोशेट इजी नहीं मिलेंगे भई 60 कोशन का अंसर बताना 60 नंबर कोशन का आंसर जो है बो रहेगा आपका बताज़ता हूं मैं आपको 61 नंबर कोशन का सर विलियम जोन्स रहेगा ठीक है ओके तेक्कत नहीं न तो अगला कोशिट पढ़ेंगे ठीक है कौन सा था बही 60 यह तो गया वर अगिला पुशिए 63 पताएंगे आंसर बताइंगे सभी लोग आंसर बताएंगे भई इसका कि सभी लोग इस कोशिन का आंसर बताएंगे ठीक है जली से बताएगा कि एक Link Send कर रहा हूं ठीक है देख ली जगा काम की वीडियो है आ गही होगी कि मैट की प्रैक्टिस वीडियो है वो टाइम एंड जो इसने टाइम नहीं पड़ा वो बेसिकली चार-पाच कोशन से सीख जाएगा ठीक है मात चार से पाच कोशन जो कि टफ है भी टफ भी है इसी भी है ठीक है कहने के लिए टफ है लेकिन वह इसी बना दिये आपके लिए अंसर हैगा कह रहा है कि आप्शन डी ठीक है अब फास चलेगी थोड़ी सी वीडियो चलिए इंडियन अंड्रेस्ट के लेकर कौन है इंडियन अंड्रेस्ट एक बुक है बताएं कहारा है लास्ट में सेंड कर दूंगा बिल्कुल कोई देकत नहीं है हाँ थे इंडियन अंड्रेस्ट के जो है लेकर कौन है कि मिसी का आंसर नहीं आ रहा है और भेंन जी अंडिया ओछ ठीक है चौदरी बोले में थोड़ा ज्यादा दिक्कत होगी बहुत लंबा बजाएगा ठीक है अगला कोश्चन option अगला कोश्चन देखे सुदेश बाहनी के संपादक है सुदेश बाहनी के संपादक कौन थे सिभी रवन पिल्ले सी एन मदा सुरी मुदा लियार या के रादा किशन पिल्ले या फिर सी आर रेड़ी आंसर कमेंट कीजिगा मैं थोड़ा सा जो है option जल्ली बता रहा हूं इसका कालन जी है कि वीडियो जो होगी तोड़ी बड़ी नहीं हो इसके लिए बिलकुर और यह option see रहेगा के राम क्रेश्ण पिल्ले के राम क्रेश्ण पिल्ले तोड़ा सा वैरिफाइग कीजिए तोड़ा को ठीक है और आपको लगे के स्कूशन में थोड़ी सी तुरूटी है थोड़ी प्रॉलम है इसका स्कीन शोट लिए और टेलीग्रम ग्रूप है हमारे प बढ़ेगी अगर आप कोशिन पूछेंगे तो मेरी नॉलिज बढ़ेगी फैल ठीक है अगला कोशन हंटर मिशन की रिपोर्ट मैं किसने किसके विकास पर विशेश जोर दिया कमेंट कीजिएगा देखते हैं किसका आंसर आता है कि आधने कि किस ने पड़ी है असर ने किस्तरी किसने पड़ी है पड़ लिजेगा इमपॉर्टन फैक्ट याद गर लिजगा पहले जो भी आपको लगे इंपॉर्टन है मार्क कर दिजे अंडरलाइन कर दिजे हाइलाइट कर दिजे कुछ भी करिए लेकिन वह देखना चाहि पुषिन ने बोला है दीपी टूर ऑप्षिन चीर ते थोड़ा से को भारा किस लगबग आया है। मैंसर कमेंट कीज़ेगा अपशन काउंसर का आपशन डी आगे दीपूझी बिल्कुल कोई वार आज से कमेंट करेगा फ्रेंट्स अतुल जी ए ठीक है लगबग आया है। आंसर है option number B Indian counseling act Indian counseling act option B 1861 Indian counseling act के द्वारा ठीक है option B अरबिन जी बहुत बढ़ी आ नितीन जी option भी बहुत बढ़ी आगला कोश्च है निम्न मैसे किसने सरुपतम प्रेश censorship लागोगी प्रेश censorship लागोगी अधनिक जो है इत्यास पढ़िएगा आप आप सबी को कई सगेंगी फैल्ड गूंड अ गूं चाहर हो उसकर अ hardware कई अगला कोशन के आप से आपक्रसाइग तर्षण कर worldly ठीक है ठीक है हम जो करे सुबह और नाइट में से एक वीडियो रहेगी वह खाले कि सब्सक्राइगे ठीक है कोशन का आंसर बताएं को फ्रेंट कोशन का आंसर बताएं को फ्रेंट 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 को फ् बिल्कुल कोई और बताएगा फ्रेंड्स कह रहाएगा ओके नितिन जी दीपुजी आया थे आपके आपके दो साइसे फ्रेंड हो सकते हैं लेकिन आंसर बताएगे क्या होगा देखते हैं आपको यह चीह है लगाना आता है कि इन सभी को एक साथ सबसे बाद में क्या हुआ थ हए? सबसे बाद में क्या हुआ था, सबसे बाद में लुक्त है बंगाल विवाजन ऑफ्चिन बी अगला कुश्ब सवसथे बाद का आन्तिम गौवनरेट जननल कौन था? सब्धाराथ का आन्तिम गौवनर जनल रखाफ्टें और ब्यारा राजेंटใं का वह ठीक है? है ध्यानदी जी का option सीमा जी option यह आ रहा है सर वेस्ट फ्रेंड ओके ठैंक यू अधीपु जी और सभी लोगों से रिक्वेश्ट रेगी कि आप जो है वीडियो को शेयर कर सकते कोई दिक्कत लिए और आंसर आगे option यह option यह यह सही है बिल्कुल सही है simple question था हमें पता है लास्ट जो है अंतिम गवनर जनरल स्वसंद भारत की कौन से राजा गोपालचारे राजा राज गोपालचारे अगला question गोदान और गवन क्या है गोदान और गवन दो यह उस तक है इसका लेखक का नाम बताना है इनके लेखक का नाम बताएगा रविन ना टैंग और मुंसी प्रेमच्वन काली दास या निराला answer कमेंड कीजेगा देख़ते किसका answer आता है जली से कमेंड कीजेगा अतुल जी option B बहुत बढ़िया anyone ओके अरविन जी बोल रहा है A wrong है और O पाड़तिया है मैं समझ नहीं पाया आपने क्या बोला अरविन जी एक काम करी है उसका screenshot लेज़े मेरे लिए ठीक है Mount Britain right है स्वतंद भारत sorry अरविन जी अरविन चौदरी जी बोल रहे है C गोपारे जाए है वो गलत है स्वतंद भारत की इंतिम गोवनर स्वतंद भारत की अंतिम गोवनर बताना ठीक है ओके वो सही है तो रसे ध्यान दीजिए मैं यह नहीं बोलूँगा कि आप गलत बोल रहे हो सकता है मैं भी गलत हो सकता हूँ लेकिन friends मैं यह बोलूँगा यह verified question है अगर आपको यह स्था लग रहा है तो friends definitely इसका answer मैं दूँगा कोई दिक्कत नहीं है बिलकुल पूरी चीह आपको बता हूँगा ठीक है अर्विन जी अर्विन कुमार बिलकुल आपका नाम ले रहा हूँ ठीक है वो confused हो जाता है ठीक है option रहेगा मुंसी प्रेम चंद क्या रहेगा मुंसी प्रेम चंद option B दीपुजी बहुत बढ़िया और नितिन ओके बी रजक जी बहुत बढ़ी अगला कॉश्चिन पढ़ेंगे बनारस हिंदू विश्विद्दयला के संस्ताफक ते बनारस जो है विश्विद्दयले उसके संस्ताफक ता ये कह रहेगा अंतिम भारते थे बिल्कुल अर्विन जी अगर आप ऐसा बोल रहें तो बिल्कुल मैं आपको इसका पूरा का पूरा जोज़ चीह हैं बताओंगा कोई दिक्कत नहीं है ओके आप्षिन CRI73 का C अनितिम जी C बिल्कुल ओके अर्विन जी बिल्कुल अर्विन जी अगला कोशन कंफर्म है कोई दिक्कत नहीं है आप जो बोल रहे है वो सकता सही हो लेकिन मैं इसको verify कर लूँ देन में आपको इस वीडियो में इस वीडियो के जो होगा description में मेरा comment आएगा ठीक है या पिर telegram group पे पुरी चीए मैं आपको बता दूँ ठीक है मदन मोहन आ रहा है option सही है मदन मोहन वाल भी अगला question ccc option अर्विन जी अर्विन कुमार अर्विन चौदरी जी नितिन जी ओके दीपु जी बिल्कुत से अगला question ओके रजग जी बिल्कुत से अगला question guilt man of Indian partition यह पुस्ता के इसके लेखा को यह क्या है answer comment कीजिएगा 74 74 number answer comment कीजिएगा 10 minute और ठीक है कितने मिट हमारे पास 10 minute और है ठीक है इसका answer हैगा Dr. Manohar Manohar Lohia option B रजग जी बहुत बड़े दीपु जी बहुत बड़िया बहुत सही अगला question पढ़ेंगे इन मैसे कौन भारत में मुसल्मानों के मुसल्मानों के उच्छी सिक्चा के लिए पत्रदसक बनी है किसके लिए मुसल्मानों के लिए answer comment कीजिएगा देखते हैं किसका अंसर आतक है अमीर अलीन है भरुद्दीन तयव जीन है या सेद अली खान ने या सर सेद अहमद खान है बते हैं क्या answer 75 का question है 75 डी आया है सीमा जी बहुत बड़िया कोई गर answer comment करेगा और आप पर डिपेंड करेगा तो friends आने वाले समय में हमारे पर बहुत सार इस्ट्वेंट होंगे और जगे जगे से इस्ट्वेंट आएंगे option आ रहा है अर्बिन जी बी आ रहा है दुपुजी बोल रहा है बी आ रहा है बहुत सभी का बी आ रहा है तो यह यह रहेगा D सर सयद आमत खान रहेंगे कह रहा है option D आर्बिन चौदर जी बहुत बढ़िया यहाँ पर D रहा है तो जी बहुत बढ़िया सीमा जी बिलकुद दी बिलकुद सही है अगला question पढ़ेंगे यहाँ पर अगला question अब देखिए जन औशदी दिवस क्या है जन औशदी दिवस निम्लिकित में से किस स्थिक को मना जाता है अब अब यह जन औशदी दिवस का मना जाता है जूम हो गया हिंदी में ठीक है ओके फुल जूम हो चका आए answer कमेंट कीजगा देखते किसका answer आता है 76 number question देखते किसका answer आएगा फेंट और सुबह सुबह 10 बूज आएगेगा जाज़ा से एक घंटे एक घंटे से 10-15 मिटे एक्स्रा हो जाएगे तो कोई दिक्कत नहीं है तो answer कमेंट कीज़े option आए 76 का बी आ रहा है बी आ रहा है बाकी सारी चीये लिखुई है इसकी short लिए जाए ठीक है अगला question प्रियाग राज कुम मेला 22 कब आयोत किया गया है देखिए प्रियाग राज सभी को बता है अर्द कुम हुआ था सभी को बता है ने अर्द कुम हुआ था अभी क्या हुआ था कुम नहीं बोलेंगे उसे अर्द कुम बोलेंगे ठीक है किस नदी के किनार हुआ था कोई बताएगा प्रियाग राज किस नदी के किनार है यो कुम मेला हुआ था किस नदी किनार है कोई बात नहीं है अतुल जी मुझे इस question का मैं पूछ रहा हूँ उस question को देए हमें पता है 2019 में आजित किया गया था कुम मेला बॉर्द कुम हो था हमें डेड़ भी पता हुग इसकी ठीक है और यहां पर पूरी चीज बता दी मैंने आए option रहेगा तू पंद्रा जन्वरी से लेकर चार मार्च तर यह था ठीक है इसमें 15 मार्च से चार मार्च सकता है उत्तर प्रदेश का प्रयाग राज त्रेवेडी संगम के अर्द कुम के कुम मेले के आज उसके आपकर त्रेवेडी ठीक है ओके और इसका बजट कितना था अगर आपसे पूछ ले किसमें टोटल बजट क्या था बुछ सकता है एक्जाम में तो इसका था 4200 करोर ठीक है 4200 करोर रुपए का सुड़ी लागाता है ठीक है अगला कुशन मार्द 2019 में निमलकिस में से किस किन दो देशों ने सिख तुरूप से सेन अभ्यास संपरिती नाम का जो अभ्यास है बुकिया पदे किसने किया पहला हमारे पास भारत है दूसरा बताएगा इंड ओके दीपू जी बोल रहा है सर कोशन पूछो जो आपके मन में हो कभी से भी मैं कहीं से भी कोशन पूछ लेता हूँ ठीक है ऐसा नहीं है मैं कहीं से कोशन नहीं पूछता हूँ मैं कहीं से भी कोशन पूछता हूँ और उसी के वज़े से क्या है कि स्टुएंट चले जाते कुछ है और मेरी आद्ध कोषिन में से सारे पूजता हूं कि मैं तो आंसर नहीं पता है यहां पर रहा है नंबर वन रहेगा रहेगा नंबर फौ रहे गांड़ादेश किसी कि साथ में बंगलादेश के साथ मैं एका श्ली है कब दियान देजिएगा यह और ya 2019 को ये भी दिये किया देखेगा कभी-कभी डेट्स भी आयाती है पूछ लिए जाता है ठीक है मिलेट्रियक साइस इसके साथ हुई देखे कहा कुई सबसे पहली बात कहा हुई भायत बंगलादेश सहीक तुसे यूटूब पर बहुत सारे लोगों ने जो लोगों चाप कर दिया कही नया जोन कौन सा है ठीक है तो सभी का अनसा नहीं नया जोन किस नाम से होगा किस नाम से होगा अरविन जी ओ कोरो मंडल रेलवे कि option A option B बतलब confusion अभी भी है ठीक है मतलब इस घोजना को एक महीने से ज़्यादा हो गया है कोई बात नहीं है फ्रेंट्स को अन्फीजन होता है हमें प्रतिश जी बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया अहांद प्रदेस में है बिल्कोल नेट काम निकार अतुल जी कोई बात नहीं है एक काम किजिए वीडियो को साउथ साउथ कोर्स रेल्वेस का नाम रखेंगे ठीक है क्या नाम होगा क्या जोन का नाम क्या होगा अभी कितने जोन है कोई बताएगा अभी कितने जोन है अभी हमारे रेल्वे में कितने जोन है अप्शन डी बिल्कु सही नितिन जी अर्विन चौदरी जी बिल्कु सही कि एक इप इप आपके सामने और लास्ट वोशन पढ़िये आराम से और बताइएगा मुझे और पीडिये आपको मिल जाएगी पीडियेफ इसकी नहीं मिलेगी मैं बता दूँदे कि इस question की मैं इसले नहीं दूँगा क्योंकि देखे इसकी तो मैं आपको already जो है एक बार provide करा चुका हूँ उसमें आपको 500 question जो है 700 question जो है उसकी provide करानी है जिसकी आपको practice करनी है ठीक है आने वाल exam मैं उन मैं से 700 question मैं से नहीं बोलूगा कि आ सकते हैं लेकिन में भी आपको exam के लिए help करेंगे मैं ये दावा नहीं करूँगा कि मेरे question 100% आएंगे लेकिन मैं ये बोलूँगा कि अगर आप पढ़ेंगे तो definitely वहाँ से आपको कुछ न कुछ मिलेगा आपको पढ़ने के लिए ठीक है तो कि दावा जो है करना गलत बात है ठीक है दावा नहीं कर सकते हैं क्योंकि examiner बहुत सारी चीज़ पूछ सकता है ठीक है ओके option रहेगा थर्ड बया अजीत कुमार मोहंती किसका आया option सर्वेश पाल बहुत बढ़िया देखे भावा की बारे मैं मैंने अठा दिया ठीक है लाज कोशन है थोड़ा सा आपसे डिसकस करूँगा ठीक है थोड़ा मैं डिसकस करूँगा आपसे पहली बात बतारा है भावा का भावा जो अनुशन दान केंदर है वो कहाँ पर है बाबा अनुशनदान केंदर कहाँ पर इसका मुक्षैले कहाँ है कमेंट कीजिगा देखते है किस किस का अंसर आता है option C बोर ठीक है कोई जीत नहीं है कोई दिक्कत नहीं थी बिल्कुल लेकिन दीपुजी बिल्कुल आपका सही है मुझे ये बताइएगा ये कहाँ पर है से पहला question तामबी में, महाराष्ट के बुंबई बिल्कुल ठीक है इसकी स्थापना क्या होईती तारापुर महाराष्ट, बिल्कुल बिल्कुल तारापुर महाराष्ट, ठीक है सुरी satफ, मेरी बात अब मुझे कोई بتाएगा किसकी इस्थापना क्या वोई थी इसकी इस्थापना foundation क्या वोई थी तामबे भूंबई ठीक है बिनुप्यों के दीपु जी लेकिन अब अगला कोशन आपको मैं पूछ रहा हूँ अगला कोशन माराज तामबे है बिल्कुल अर्विंद चौजरी जी लेकिन अब कोशन पूछाँ foundation का हुई थी कुछ भी पूछ सकता आप से एक्जामनर का मूल है वो डियार्ड यो अपने सामने रखेगा पूछ सकता है आप देख लेते हैं ठीक है भाईया देखे सुनिए अटोमिक सेंटर यानि भावा अटोमिक सेंटर स्थापनी ती जन्वरी टीस जन्वरी 1954 में ठीक है बेल गाली पर ले जाकर सारी इंस्टूमेंट जो है सबी से अलग अलग आ रहे है भी है यह कहीं से गलक्त नहीं है, DRU का data है, किसका data है, DRU का data है, ठीक है, किसका अच्छी लगोगी, तो friends, एक like कर दीजेगा, अच्छी लगे वीडियो, share कर दीजेगा, और 10 वजे वाली वीडियो अटेंड कीजेगा, और सभी से क्वेस्ट लेगी, math, reasoning की वीडियो भी देखिए, कोई दिखकत नहीं, अगर आपको अच्छी लगती है, continue कीजे, okay, PDF बगेर भावा, atomic research center, pushin में लिखा है, बताने की जोती नहीं थी इसकी, okay, तो friends, I think वीडियो अच्छी लगे, तो like करें, share किए, subscribe पीचे, और पढ़ते रहेगा, और आप सभी के support के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद, thank you friends, watching this video, best of luck आपके exam के लिए, ठीक है?